क्या आप देख सकते हैं कि ये शरी, जैसे कि हम बार बार इस बारे में बात करते आए हैं, जब ये पैदा हुआ था, ये इतना छोटा था, अब ये इतना बड़ा हो गया है, बेशक आपको किसी बाहरी खीच्टान की जरूरत नहीं पड़ी इसे इतना बड़ा करने के लिए, है ना? वो जो स्रिष्टी का स्त्रोथ है, जिससे आप स्रिष्टा कहते हैं, वो आपके भीतर से काम कर रहा है, है ना? श्रिष्टा काम कर रहा है, इसका आर्थ है कि वो निर्माता, जिसने शरीर और इस अस्तित्व को बनाया है, वो आपके भीतर से काम कर रहा है, अगर आप उसे काम करने के अनुमती दें, तो शरीर में छोटी-मोटी दिक्कतों को ठीक करने में क्या कोई परिशानी होगी? तो शांभवी महामुद्रा बस एक रास्ता बना रही है ताकि आपका सबसे भीतरी भाग काम कर सके अगर आप इसे अनुमती दें, तो इसकी प्रकृती ऐसी है योग में हम आपके सबसे भीतरी भाग को आनन्दमय कोश कहते हैं लोग सदियों से कहते आएं कि अगर आप ईश्वर के संपर्क में आएंगे, तो आप पर्मानंद का अनुभव करेंगे पता है वो इसकी बाते करते रहे हैं? यह बस बात को समझाने का एक अलग तरीका है आपके अंतरतम को आनन्दमय कोश कहा जाता है अब हम बस इतना ही कर रहे हैं कि हम भौतिक शरीर, मांसिक शरीर, उर्जा शरीर और आकाशी शरीर को एक सीध में लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपका अंतर्तम ये आनंद शरीर अभिव्यक्ती पा सके शांभवी परमानंद पैदा नहीं कर रही शांभवी केवल इन चारों को एक सीध में ला रही है ताकि ये स्रिष्टी का स्त्रोत अभिव्यक्त हो सके आपके भीतर मौजूद स्रिष्टी का स्त्रोत, वो स्रिष्टा अगर अभिव्यक्त हो सके, तो क्या आपको लगता है कि आपके दिल, लिवर या किड्नी को ठीक करना कठेन होगा? जब निर्माता बाहर निकल कर काम करने लगता है, तो सब कुछ ठीक हो जाता है. आप देखेंगे कि एक चमतकार की तरह सेहत सुधर जाएगी, मैं आपको हजारों ऐसे लोग दिखा सकता हूँ, जिन्होंने बस यूँ ही अपने बिमारियों से छुटकारा पा लिया, जैसे कोई चमतकार हो, क्या है चमतकार है? आपको जो भी चीज समझ नहीं आती, आप उसे चमतकार कहेंगे, है ना? मान लेते हैं कि आप बिजली के बारे में कुछ नहीं जानते, और मैं आपसे कहता हूँ, आप बस देखते रहिए, मैं बस इस दिवार को छूँँगा, और सारे हॉल में जगमग रोश्नी हो जाएगी, क्या आप मेरा यकीन करेंगे? आप मेरा यकीन नहीं करेंगे? आप कहेंगे, नहीं, ऐसन नहीं हो सकता. अब अगर मैं बटन दबाता हूँ और अचानक हर तरफ रोश्नी हो जाती है, तो आपको लगेगा कि मैं इश्वर का बेटा हूँ, या पैगंबर हूँ, या खुद भगवान हूँ, आपकी आपकी वन में कुछ भी चमतकार नहीं है, सब कुछ कारण और प्रभाव के बीच होता है, या सब कुछ एक चमतकार है? क्या ये जीवन एक चमतकार नहीं? मैं और आप बैठे हैं, इस गोल ग्रह पर जो तेज रफतार से घूम रहा है, क्या ये चमतकार नहीं है? हम यहाँ भी जमतकार नहीं है. जीवन को देखने के ये दो तरीके हैं, ये योग के दो रूप हैं. एक है कि आप हर चीज को पवित्र मानते हैं. दूसरा है कि सब कुछ बकवास है. लेकिन अभी आपके समस्या ये है कि आपको जो पसंद है, वो पवित्र है. आपको जो पसंद नहीं, वो बकवास है. यही समस्या है, यही फंदा है. सब कुछ पवित्र है. ये जीवन जीने का एक सुन्दर तरीका है. सब कुछ बकवास है. ये भी जीने का एक सुन्दर तरीका है. ये लोग पवित्र हैं, ये लोग गंदे हैं, ये भाव आपको नश्ट कर देगा